Hello everyone, welcome back to the channel. और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं probability Distribution. तो मैंने आपको अभी सेकंड चैप्टर स्टार्ट किया था, तब मैंने आपको बताया था कि प्रोबेबिलिटी होती क्या है, और मैंने आपको कुछ बेसिक क्वेश्चंस भी करवाए थे, बेसिक फार्मूला बताया था कि प्रोबेबिलिटी के छोटे मोटे क्वेश्चंस कैसे सॉल्व किए जाते हैं। तो वो सारा जो पोर्शन था वो हमारा बेसिक था, इंट्रोडक्शन था। आज हम एक इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ पढ़ने वाले हैं, probability Distribution. तो probability Distribution क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें से क्या है, दो तरह के क्वेश्चन हमारे आते हैं। कभी कभार क्या है इसमें, जैसे इसके दो तीन टाइप होते हैं probability Distribution के। जैसे एक तो binomial distribution रहता है, इसके अलावा एक poisson distribution रहता है और एक हमारा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन रहता है। तो तीन तरह के डिस्ट्रीब्यूशन होते हैं probability Distribution में। तो बेसिकली जो क्वेश्चन आता है उसमें से क्या है, जैसे मैंने अलग अलग यूनिवर्सिटी के क्वेश्चन पेपर उठा के देखे तो कई कई में तो क्या है, एक आधे का न्यूमेरिकल पूछ लिया जाता है डिस्ट्रीब्यूशन से, जैसे binomial distribution से एक न्यूमेरिकल पूछ लिया और बाकी जैसे प्रोबेबिलिटी क्या होता है उसका बेसिक चीज़ पूछ ली उसके बारे में, इस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए हैं कुछ यूनिवर्सिटी में। लेकिन कई कई यूनिवर्सिटीज़ के मैंने क्वेश्चन पेपर उठा के देखे तो वहाँ पे क्या है, जैसे प्रोबेबिलिटी क्या होती है इसकी बेसिक जो डेफिनेशन है वो देनी रहती है, साथ में क्या है जो binomial distribution क्या होता है या फिर जो poisson distribution क्या होता है तो उसे एक्सप्लेन करना है, ना कि उसमें कोई क्वेश्चन करना, ठीक है, कोई न्यूमेरिकल नहीं करना है, बस आपको उसके बारे में बताना है पूरा डिटेल में, ठीक है, कि क्या होता है binomial distribution, कौन कौन से फॉर्मूले होते हैं, क्यों यूज किया जाता है, क्या उसकी प्रॉपर्टीज रहती हैं, तो ये सारी चीज़ें क्या पूछ ली जाती हैं। तो क्वेश्चन आपके दो तरीके से बन सकते हैं, प्रोबेबिलिटी क्या होती है ये बेसिक डेफिनेशन उसकी पूछ सकते हैं, है ना, और उसके साथ जो है binomial distribution क्या होता है उसे अच्छे से एक्सप्लेन करके जो है पूछा जा सकता है, या फिर क्या है poisson distribution क्या होता है या फिर नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, तो इनके बारे में क्या है इनकी जो डिटेल रहती है उसे पूछा जा सकता है। या फिर क्या है जो सेकंड टाइप क्वेश्चन रहता है तो उसमें क्या है कोई न्यूमेरिकल दे सकता है, कोई उसमें डेटा दे सकता है, तो उससे पूछ सकता है कि इसे binomial distribution के थ्रू इसे सॉल्व करना है। तो इस तरीके के दो तीन तरह के क्वेश्चन हमारे बनते हैं, लेकिन चांसेस ज़्यादातर यही हैं कि या तो एक न्यूमेरिकल आएगा या फिर क्या है किसी भी एक डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में डिटेल में जो है एक्सप्लेन करने के लिए बोल दिया जाएगा। तो यहाँ पे हम जो तैयारी करेंगे वो दोनों चीज़ों की करेंगे। एक तो मैं आपको बताऊंगा कि probability Distribution क्या होता है, उसमें जो भी हमारे टाइप रहते हैं binomial, poisson, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, तो तीनों के बारे में आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। जो भी थ्योरेटिकल पोर्शन होता है उसे मैं पूरा कराऊंगा आपको, ताकि अगर केवल एक्सप्लेन करने के लिए बोल दिया जाए तो आपके पास थ्योरी तो होनी चाहिए लिखने के लिए। सेकंड, मैं आपको दो तीन तरह के क्वेश्चन भी करवाऊंगा इसमें, हर जो डिस्ट्रीब्यूशन रहता है उसके बारे में दो तीन क्वेश्चन मैं आपको करवाऊंगा, जिससे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि अगर क्वेश्चन आता है तो किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं probability Distribution. Most important topic है, इसलिए ध्यान से देख लेना। कोई भी चीज़ समझ में ना आए तो पूछ लेना। और वैसे भी ये जो सब्जेक्ट है वो प्रैक्टिस मांगती है, ऐसा नहीं है कि बस आप रट के बस बैठ गए, तो ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। तो जितना आप प्रैक्टिस करोगे, जितने आप फॉर्मूले याद करने की कोशिश करोगे, तो उतना ही ज़्यादा आपके लिए आसान रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं probability Distribution. तो probability Distribution हम करते ही क्यों हैं? जैसे हमने पहले प्रोबेबिलिटी पढ़ा था तो उसमें हेड टेल जो अपने डाइस वगैरह फेंकते हैं, तो उसी तरह के क्वेश्चन जो है क्यों नहीं पूछे जाते या फिर उसी में से क्यों नहीं आ रहा है, ये probability Distribution होता क्या है।
तो बेसिकली जो हमने प्रोबेबिलिटी का जो बेसिक इंट्रोडक्शन देखा था उस, तो उसमें हमने क्या छोटी छोटे जो डेटा लिया था, जैसे एक सिक्के को उछाला या फिर एक सिक्के को दो तीन बार उछाला, ठीक है, तो हेड आने के क्या चांसेज हैं, कितनी बार टेल आने, यानी दो टेल आने के क्या चांसेज हैं, दो हेड आने के क्या चांसेज है, डाइस को हमने दो तीन बार फेंका तो उसमें सिक्स आने के कितने परसेंट चांसेज हैं, यानी क्या उसकी प्रोबेबिलिटी है। तो ये क्या है, छोटा छोटा जो डेटा होता है तो वो हमारा प्रोबेबिलिटी में आ जाता है। बेसिक जो क्वेश्चन आते हैं तो वो छोटे मोटे डेटा वाले आते हैं। उसी की जगह पे मैं आपसे बोलूँ कि मैंने एक सिक्के को एक हज़ार बार उछाला तो उसमें से पाँच सौ बार ऐड आने की क्या प्रोबेबिलिटी है, या फिर मैंने एक डाइस को आठ सौ बार फेंका, ठीक है, तो उसमें जो थ्री है वो हमारा थ्री हंड्रेड टाइम आए और जो हमारा फोर है वो फोर हंड्रेड टाइम आए, तो कैसे हम प्रोबेबिलिटी इसकी निकालेंगे, ठीक है। तो जो बड़ा डेटा रहता है, ठीक है, जैसे छोटा मोटा डेटा तो हम वैसे ही सॉल्व कर लेते हैं, लेकिन जो बड़ा डेटा होता है इसमें हज़ारों की संख्या में कोई ट्रायल किया गया है, कोई एक्सपेरिमेंट किया गया है, ठीक है, तो जो बड़ा जो हमारा डेटा रहता है, जो बड़े वेरिएबल्स रहते हैं, तो उसको जो है फिगर आउट करने के लिए हम जो है probability Distribution की हेल्प लेते हैं, ताकि जो भी हमारा डेटा दिया हुआ है, ठीक है, तो उससे जो है क्या पॉसिबल आउटकम जो है वहाँ पे आ सकते हैं, ठीक है, तो वो सारी की सारी चीज़ें जो हम probability Distribution की हेल्प से आसानी से जो है हम फिगर आउट कर सकते हैं, यानी बड़े डेटा को हम जो है समझ सकते हैं probability Distribution की हेल्प से। तो ये होता है हमारा बेसिक probability Distribution का इंट्रोडक्शन। तो ये चीज़ आप देख सकते हो। बाकी यहाँ पे थियोरेटिकल वे में मैंने लिख रखा है। और यहाँ पे आपको एक और चीज़ याद रखनी है कि जैसे इसमें क्या है वेरिएबल का इस्तेमाल किया गया, जो वर्ड है ना वेरिएबल, ठीक है, तो ये हमने मीन मोड मीडियन में काफ़ी पढ़ा था कि वेरिएबल क्या होता है। तो वहाँ पे हमने जो मीन मोड मीडियन पढ़ा था तो वहाँ पे भी हमने जो डेटा है, जो वेरिएबल है, उसका काफ़ी ज़्यादा यूज किया था। तो वहाँ पे जैसे हमने देखा था इंडिविजुअल सीरीज रहती है, एक डिस्क्रीट रहती है, एक कंटिन्यूस रहती है, तो तीनों में अपने आप में डिफरेंस होता है अलग अलग। तो वहाँ पे हमने सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस किया था। लेकिन यहाँ पे भी जो जो डेटा रहता है, जो यहाँ पे जो डेटा दिया गया है probability Distribution में, तो उसे भी हमने दो पार्ट में कैटेगराइज किया है। एक हमारा डिस्क्रीट डेटा रहता है और एक हमारा कंटिन्यूस डेटा रहता है, ठीक है, दोनों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। और नेक्स्ट हम बात करते हैं इसमें कि जो probability Distribution रहता है ना, तो ये क्लासीफाई रहता है हमारे दो तरह के डेटा में। एक रहता है हमारा डिस्क्रीट probability Distribution और दूसरा रहता है हमारा कंटिन्यूस probability Distribution, ठीक है। तो यहाँ पे जो probability Distribution रहता है तो इसमें वेरिएबल्स का यूज किया जाता है, यानी कोई डेटा इसमें दिया रहता है, है ना, कि चाहे कोई कॉइन फेंका गया हो या फिर कोई डाइस फेंका गया हो, ठीक है। तो उसमें क्या है, जैसे बहुत लंबे चौड़े डेटा होते हैं, जैसे किसी एक हज़ार बार हम एक सिक्के को उछालेंगे तो उसमें हेड आने के, यानी पाँच सौ बार हेड आने के उसमें क्या प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। तो इस तरीके से अगर पूछा जाता है कोई भी क्वेश्चन, ठीक है, तो उसके इसमें क्या है, जो डेटा होता है वो काफ़ी बड़ा रहता है हमारा। तो वहाँ पे क्या है, उस डेटा को जो हम कैटेगराइज कर देते हैं, यानी क्लासीफाई कर देते हैं दो तरीकों में, या तो डिस्क्रीट में या फिर क्या है कंटिन्यूस में, ठीक है। तो बेसिकली जो probability Distribution रहता है तो दो पार्ट में उसे क्लासीफाई करते हैं, जैसे डिस्क्रीट probability Distribution और हमारा कंटिन्यूस probability Distribution.
यहाँ पे हम क्लासिफिकेशन इसका देखें तो जो probability Distribution रहता है तो वो दो पार्ट में हो गया हमारा, डिस्क्रीट और कंटिन्यूस में। तो जो हमारा डिस्क्रीट probability Distribution रहता है तो इसमें हमारे दो आ जाते हैं, दो पार्ट आ जाते हैं। एक तो हमारा binomial distribution रहता है जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और इसके अलावा एक हमारा रहता है poisson distribution जो हमारा इंपॉर्टेंट है। दोनों ही इंपॉर्टेंट है, बाइनोमियल और पॉइजन दोनों के दोनों। तो ये दोनों हमारे डिस्क्रीट प्रोबेबिलिटी में आ जाते हैं। कंटिन्यूस की हम बात करें तो इसमें एक नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन रहता है जो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन एग्जाम में पूछ लिया जाए तो पूछ लिया जाए, कुछ अता पता नहीं है उसका। वैसे क्या है, काफ़ी कम बार जो है पूछा गया है, वैसे बहुत ही कम जब आप क्वेश्चन पेपर उठाओगे तो वहाँ पे आपको दिखेगा नहीं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, लेकिन ये दोनों आपको जरूर दिख जाएंगे हर क्वेश्चन पेपर में। तो ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आज हम जो कवर करेंगे binomial distribution को, और फिर हम जो है पॉइजन को देखेंगे और नॉर्मल वाले को भी हम देख लेंगे, जिससे कि अगर आता है बाई चांस तो हम जो है कैसे उसे करेंगे। तो आपने यहाँ पे क्लासिफिकेशन देख लिया है, अभी आपको दोनों चीज़ें समझ में आ जाएंगी। अब पहले हम जो है बाइनोमियल को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो बाइ-, तो binomial distribution जो टर्म है हमारा, तो इसमें केवल दो रिजल्ट जो है देखे जाते हैं, ठीक है। दो रिजल्ट का मतलब है कि इसमें केवल दो ही रिजल्ट आएंगे, जैसे या तो ट्रू फॉल्स, ठीक है, यानी कोई उसमें अगर मैं आपसे कोई सवाल पूछूं तो उसके पास दो ही जवाब होंगे, या तो ट्रू होगा या फॉल्स होगा। या फिर मैं एक सिक्के को उछालूं तो या तो उसमें हेड आएगा या टेल आएगा, यानी केवल दो ही पॉसिबिलिटी है उसमें, ठीक है। या फिर क्या है, कोई भी मैं सवाल पूछूं आपसे तो यस या नो, ठीक है, यानी केवल दो ही रिजल्ट आ सकते हैं उसके, तो उसे हम बोलते हैं binomial distribution. यानी ये जो टर्म यूज किया जाता है ये केवल दो रिजल्ट के लिए यूज किया जाता है, इसमें दो से ज़्यादा रिजल्ट नहीं आते हैं। तो ये चीज़, ये बेसिक चीज़ है, ये आपको ध्यान रखनी है। बाकी इसके अलावा इसे bernaulli distribution भी बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि जो साइंटिस्ट थे बर्नौली, उन्होंने इसका ट्रायल किया था, तो इसलिए इसे bernaulli distribution या बर्नौली ट्रायल भी इसे बोला जाता है। तो कभी कभार क्या है, अगर पूछ लिया जाए bernaulli distribution बताना है तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, binomial distribution के बारे में ही बात हो रही है। चलिए आप binomial distribution को थोड़ा डिटेल में समझते हैं। तो जो binomial distribution रहता है तो ये हमारी डिस्क्रीट प्रोबेबिलिटी में आ जाता है, ठीक है, डिस्क्रीट probability Distribution में। इसके अलावा इसमें केवल दो ही जो है पॉसिबल रिजल्ट्स हो सकते हैं, ठीक है, या फिर कोई हमने एक्सपेरिमेंट किया है, कोई भी इवेंट हुआ है तो उसमें केवल दो ही पॉसिबल रिजल्ट्स हो सकते हैं, या तो वो सक्सेस हो सकता है या वो फेल हो सकता है, ठीक है। तो दो ही इसमें जो टर्म है वो यूज किए जाएंगे। इसके अलावा इसमें दो पैरामीटर्स देखे जाते हैं, एक एन होता है और एक पी होता है। जब आप इसका फॉर्मूला देखोगे तो ये दोनों चीज़ें आपको मिलेगी, एक एन और एक पी, ठीक है। इस, इन दोनों पैरामीटर्स को जो है binomial distribution में यूज किया जाता है। ये बेसिक चीज़ें हैं, बस आपको अभी देखनी है। अभी जब हम फॉर्मूला देखेंगे, इसके क्वेश्चंस देखेंगे, तब आपके जो कॉन्सेप्ट है वो ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा। इसके अलावा नेक्स्ट हम बात करते हैं कि इसमें जो वेरिएबल एन होता है तो ये हमारा क्या है, नंबर ऑफ एक्सपेरिमेंट, ठीक है, यानी नम-, हमने कितनी बार किसी इवेंट को किया है, जैसे हमने सिक्के को एक बार उछाला है या दो बार उछाला है या तीन बार उछाला है, तो हमने कितने बार किसी एक्सपेरिमेंट को रन किया है, ठीक है। तो जो एन होता है वो हमारा इस चीज़ को डिनोट करता है। जो हमारा पी रहता है, ठीक है, तो वो हमारा बताता है कि प्रोबेबिलिटी ऑफ एनी आउटकम, कि जब हमने सिक्के को दस, दस बार उछाला, दो बार उछाला, चार बार, चार बार उछाला, तो जो आउटकम है वो क्या आया है, हेड कितनी बार आया, टेल कितनी बार आया, तो पी हमारा ये चीज़ डिनोट करता है। तो दोनों वेरिएबल आपको याद रखने हैं, ये हमारा वेरिएबल एन होता है, ये पी होता है, ठीक है। तो ये हमारा बेसिक इंट्रोडक्शन हो गया, अ, binomial distribution के बारे में। अब नेक्स्ट हम इसके फॉर्मूले के बारे में बात करते हैं, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा आपको जो है और आपको थोड़ा टफ लग सकता है, लेकिन आप इसे समझने की कोशिश करना, बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। चलिए, तो जो binomial distribution का जो फॉर्मूला है ना, किसी भी रैंडम वेरिएबल के लिए, ठीक है, तो हम रैंडम वेरिएबल की बात कर रहे हैं, हम कोई फिक्स नहीं बात कर रहे कि जो एक्सपेरिमेंट है वो चार बार किया, छः बार किया, तो रैंडम मतलब कुछ भी हो सकता है। तो उस केस में जो फॉर्मूला होगा वो हमारा ये होगा, पी ब्रैकेट के अंदर एक्स, ठीक है, एन या फिर पी, ठीक है, यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, एक्स हो सकता है, एन की वैल्यू दे सकते हैं यहाँ पे, पी की वैल्यू दे सकते हैं, यानी कुछ भी चीज़ हो सकती है, ठीक है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। यानी ये तीनों टर्म यहाँ पे इसके अंदर हो सकते हैं, उनकी कोई भी वैल्यू दी हो सकती है क्वेश्चन के अंदर। सेकंड हमारा इसमें आता है एन सी, और यहाँ पे एक्स आएगा हमारा नीचे, पी की पावर एक्स आएगा, फिर ब्रैकेट में क्यू के अंदर एन माइनस एक्स उसकी पावर आ जाएंगे, ठीक है। तो ये फॉर्मूला है, ये बस आपको याद रखना है। इनकी जगह पे हम वैल्यूज को पुट करते हैं, जैसे ये एन हो गया, एक्स हो गया, पी की जगह पे पी की वैल्यू आएगी, एक्स की जगह पे एक्स की आएगी, उसके बारे में डिस्कस करेंगे अभी, थोड़ा सा धैर्य रखें। यहाँ पे हम थोड़ा बात कर लेते हैं कि कौन सी चीज़ क्या है। जैसे यहाँ पे जो एन दिया है ना, यहाँ पे एन है, यहाँ पे एन है, ठीक है, यहाँ पे भी हमारा एन है। तो एन का मतलब होता है नंबर ऑफ एक्सपेरिमेंट, ठीक है, कि एक सिक्के को हमने जो है कितनी बार उछाला है, दो बार उछाला, चार बार उछाला, छः बार उछाला, ठीक है, तो कितनी बार हमने उसे टॉस किया है, तो इसे हम बोलते हैं नंबर ऑफ एक्सपेरिमेंट के एन इक्वल टू क्या नंबर है, यानी कितनी बार जो उसे एक्सपेरिमेंट को किया गया है। यहाँ पे जो एक्स दिख रहा है आपको, ठीक है, ये रहा एक्स, ये रहा एक्स, ठीक है, यहाँ पे भी एक्स है, यानी एक्स हमारा क्या है, वेरिएबल रहता है, ठीक है, और एक्स की जगह पे क्या है, कोई भी वैल्यू हो सकती है, जीरो से लेके इनफाइनाइट, जीरो से लेके एन तक हो सकती है, जीरो से लेके कितने तक भी हो सकती है, यानी फाइनाइट होगी उसे, ऐसा नहीं है कि इनफाइनाइट मतलब कितनी भी हो सकती है, मतलब हम क्या उसे गिन सकते हैं। एक्स की जगह पे ऐसे वेरिएबल्स आएंगे, ऐसी वैल्यूज आएंगी जिन्हें हम गिन सकते हैं, जो काउंटेबल होती हैं, ऐसा नहीं है कि वो इनफाइनाइट है, ठीक है, इनफाइनाइट नहीं होती हैं, फाइनाइट होती हैं, और उन्हें हम जो है काउंट कर सकते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। पी का मतलब रहता है यहाँ पे probability of success in single experiment, कि अगर हमने कोई भी एक्सपेरिमेंट एक बार किया है, ठीक है, तो सक्सेस होने की क्या प्रोबेबिलिटी है, तो इसे तो इसे हम जो पी से डिनोट करेंगे। क्यू का मतलब होता है कि एक बार जब हमने किसी एक्सपेरिमेंट को डन किया है, ठीक है, तो उसमें फेलियर की प्रोबेबिलिटी क्या है, तो ये चीज़ हमारा डिनोट करता है क्यू। जैसे हमने एक बार सिक्के को उछाला तो उसमें जो है, जैसे मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा कि एक बार सिक्के को उछालेंगे तो उसमें हेड आने की प्रोबेबिलिटी क्या है, ठीक है, तो हेड आने की क्या प्रोबेबिलिटी, अगर आप इसे जब काउंट करोगे, ठीक है, तो उसे हम जो पी से डिनोट करेंगे, ठीक है। तो इसी तरीके से क्या है, सेम हमारा क्यू होता है, ठीक है, तो इसमें हम फेलियर्स को देखते हैं कि एक सिंगल एक्सपेरिमेंट में फेलियर जो है, फेलियर की प्रोबेबिलिटी क्या है, ठीक है, तो ये चीज़ रहती है। साथ में ये जो क्यू रहता है ना, ठीक है, तो इसकी जगह पे हम वन माइनस पी भी करते हैं, इसका हम यूज करेंगे अभी आगे क्वेश्चन में, तब आपको पता चलेगा कि वन माइनस पी क्या होता है, ठीक है, तो ये चीज़ होती है। ये हमने रैंडम वेरिएबल के लिए क्या है, हमने एक फॉर्मूला देख लिया, ये बस टर्म आपको याद रखनी है, फॉर्मूला याद रखना है।
बाकी ये सब क्या होता है ये सब आपको और अच्छे से समझ में आएगा। अभी और थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे एक और चीज़ आपको ध्यान देनी है, यहाँ पे एक और फॉर्मूला है जो आपको अपने दिमाग में रखना है, जिसे हम एन बर्नौली ट्रायल बोलते हैं। इसका यूज हम करेंगे, अभी आपको ये क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा कि इसका यूज कैसे करना है। पहले आप फॉर्मूले को थोड़ा सा समझ लो, ठीक है। तो फॉर्मूला हमारा बोलता है N C X equal to N, ये हमारा फैक्टोरियल होता है, ये जो आपको साइन दिख रहा है ये वन नीचे ऐसे डॉट लगा, ये हमारा फैक्टोरियल होता है, और फिर एक्स, फिर हमारा नीचे फैक्टोरियल, फिर एन माइनस एक्स, ये फैक्टोरियल होता है। इसको आप इस तरीके से भी लिख सकते हो यहाँ पे, और इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है। यानी तीन तरीके होते हैं, या तो आप ऐसे लिख लो, अगर आपको ऐसे आसान नहीं लग रहा है तो आप ऐसे भी कर सकते हो, ये आसान नहीं लग रहा है तो आप जो ऐसे ऐसे याद रख सकते हो। तो बेस्ट तरीका ये है कि आप जो है इस तरीके से याद रख लो, ये हमारा बेस्ट तरीका है। तो ये फॉर्मूला आपको हमेशा याद रहना चाहिए, इसका यूज अभी होगा, मैं आपको बताता हूँ कैसे इसका इस्तेमाल करना है। यहाँ पे कुछ टर्म को हम समझ लेते हैं, ठीक है। टर्म का मतलब होता है कि ये जो एन और के, ठीक है, एन भी हो सकता है यहाँ पे, के भी हो सकता है, equals to N factorial K factorial bracket के अंदर एन माइनस के फैक्टोरियल, ठीक है, एन माइनस के और फिर हमारा फैक्टोरियल हो जाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब ये जो आपको के के दिख रहा है ना, ठीक है, अब के की जगह पे हमारा कुछ और भी मतलब, आ, साइन हो सकता है, जैसे एक्स हो सकता है, ठीक है, जैसे एक्स हो सकता है, यहाँ पे क्या है आर भी हो सकता है, ठीक है। तो उसमें आपको टेंशन नहीं लेनी है। जैसे आपको जहाँ जहाँ पे के दिख रहा है ना, तो यहाँ पे हमारा आर भी हो सकता है और एक्स भी हो सकता है, ठीक है। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, उसके उसे हम और आगे डिस्कस करेंगे, वही आपके सब समझ में आ जाएगा। ये जो साइन आपको दिख रहा है ये फैक्टोरियल होता है। फैक्टोरियल अपन कैसे काउंट करते हैं, जैसे मैंने आपसे पूछा कि फोर का फैक्टोरियल क्या होता है, तो फोर का फैक्टोरियल निकालने के लिए हम क्या करेंगे, फोर से पहले जितने भी नंबर होंगे उनका मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। जैसे वन टू थ्री फोर, ठीक है, यानी हमें फोर का निकालना है तो फोर से पहले कौन कौन से नंबर है, थ्री टू वन, तो इन सब का आपस में मल्टीप्लाई कर दें तो हमारा फोर का फैक्टोरियल आ जाएगा। इसी तरह से मैं आपसे बोलूँ कि सिक्स का फैक्टोरियल, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, सिक्स से पहले जितने भी नंबर होंगे वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स का निकालना है तो सिक्स तक हमें करना है और फिर हमें इन सबको मल्टीप्लाई कर देना है, सिक्स का फैक्टोरियल आ जाएगा। तो इस तरीके से हम फैक्टोरियल को काउंट करते हैं। तो ये हमारा हो गया बर्नौली ट्रायल वाला फॉर्मूला, एन बर्नौली ट्रायल जैसे हम बोलते हैं। ये हमारा मेन फॉर्मूला है, ये आपको याद रखना है, इसे आपको भूलना नहीं है, इसका इस्तेमाल अभी होगा आगे। और बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे तो नीचे देखते हैं कि binomial जो distribution रहता है तो इसमें क्या है, वेरिएबल्स रहते हैं, तो इसमें हम मीन और वेरिएंस दोनों चीज़ें काउंट करते हैं। क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड करता है कि उसमें क्या पूछ रहा है, वो मीन कैलकुलेट करने के लिए या वेरिएंस उस जो कैलकुलेट करना है उसमें, तो ये चीज़ क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड करती है। फॉर्मूला दोनों के लिए अलग अलग होगा। अगर हमें जो क्वेश्चन में मीन जो है, अगर क्वेश्चन में हमें मीन को कैलकुलेट करना है तो mu equal to N P होता है। वेरिएंस कैलकुलेट करना है तो sigma square equal to N P Q होता है। स्टैंडर्ड डेविएशन करना है तो इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारा under root of N P Q. तो ये हमारे अलग अलग होते हैं तीनों।
तो इनका यूज शायद ही हम जो आगे करेंगे अभी क्वेश्चंस वगैरह जब हम प्रैक्टिस करेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल आपको बस ये याद रखने हैं, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, ये चीज़ें भी आपको याद रखनी है। पी क्या होता है, प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस, और क्यू होता है हमारा प्रोबेबिलिटी ऑफ फेलियर। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। क्यू अगर हमें कैलकुलेट करना है तो उसके लिए हमें वन माइनस पी करना होगा, तो हमारा जो क्यू है वो निकल आएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो बस आपको ध्यान रखनी है, बाकी सारी चीज़ें क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड करती हैं कि क्वेश्चन वो क्या पूछ रहा है, कैसे पूछ रहा है, किस तरीके से करना है, तो वो सारी चीज़ें क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड करती हैं। फिलहाल आपको जो याद करने वाली चीज़ें वो आपको याद करनी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कुछ प्रॉपर्टीज़ की। तो ये तो हमारा थ्योरेटिकल पोर्शन है, ठीक है। तो थ्योरेटिकल पोर्शन आप जो अपने हिसाब से पढ़ लेना। तो जैसे कि दो हमारे पॉसिबल आउटकम होते हैं binomial distribution में, ट्रू फॉल्स हो सकता है या फिर सक्सेस या फेलियर हो सकता है या यस और नो हो सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे केवल दो ही पॉसिबल आउटकम हो सकते हैं। ये सब क्या है, थोड़ा थोड़ा, तो ये सब क्या है प्रॉपर्टीज हैं। चार पांच पॉइंट मैंने लिख दिया है। बाई चांस थ्योरेटिकल अगर पूछा जाता है एक्सप्लेन करने के लिए तो आप ये सारी चीज़ें याद करके लिख के आ सकते हो। और बाकी क्या है, अब हम बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे जो हमारा इंपॉर्टेंट पार्ट है न्यूमेरिकल वाला। चलिए अब एक क्वेश्चन करते हैं हम छोटा सा। तो इसमें क्या है, मैं आपको बताऊंगा कि जो बर्नौली जो ट्रायल वाला हमने फॉर्मूला देखा था ना, तो उसका यूज हम किस तरह के क्वेश्चंस में करते हैं। तो उसका जो यूज होता है ना वो इस तरह के क्वेश्चंस में होता है, जैसे जिसमें हम रिपीटेड जो है कुछ इवेंट कर रहे हैं, रिपीटेड एक्सपेरिमेंट हो रहा है। जैसे कि एक सिक्के को तीन बार टॉस किया गया, अब तीन बार टॉस किया है तो बार बार रिपीट किया है हमने, पहले एक बार टॉस किया, फिर दो बार किया, फिर तीन बार किया। तो जब हमारे रिपीटेड जो हमारे इवेंट रहते हैं ना, तो उसमें हम क्या करते हैं कि जो बर्नौली का जो ट्रायल का जो फॉर्मूला है उसका हम यूज करते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन में वो बोल रहा है कि तीन बार टॉस किया तो जो दो ऐड आने के जो चांसेज हैं वो क्या है, ठीक है, यानी प्रोबेबिलिटी वो पूछ रहा है। तो इस केस में इस क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे, तो चलिए सॉल्व करते हैं इसे जल्दी से, ठीक है। तो ये सॉल्यूशन है। तो बेसिकली जब रिपीटेड मतलब होता है, यानी रिपीट, इसे हम एक लाइन लिख देते हैं। क्वेश्चन आपको करना आना चाहिए प्रॉपर कि क्वेश्चन में क्या लिखना चाहिए, आंसर में क्या लिखना चाहिए, ठीक है। तो रिपीटेड अगर टॉसेज हो रहे हैं तो इसका मतलब है कि हमें क्या है, यहाँ पे बर्नौली वाला जो रूल है उसका यूज करना होगा, ठीक है, बर्नौली ट्रायल फॉर्मूला फॉर्मूला, ठीक है। तो हमें उसका यूज करना है। अब बर्नौली ट्रायल वाला फॉर्मूला क्या था हमारा, यहाँ पे एन था और ये के था, ठीक है, एन या के इक्वल्स टू क्या था हमारा एन फैक्टोरियल, इसके नीचे क्या था के फैक्टोरियल था। अब के की जगह पे कुछ भी हो सकता है, एक्स भी हो सकता है, आर भी हो सकता है, वो क्वेश्चन के हिसाब से हम चेंज कर लेंगे। इसके अलावा ब्रैकेट के अंदर एन माइनस के फैक्टोरियल था, सिंपल ये हमारा फॉर्मूला है। यहाँ पे जो आपको दिख रहा है ना, ये जो एन दिख रहा है या के दिख रहा है, ठीक है, तो एन का मतलब होता है हमारा टोटल नंबर। टोटल नंबर मतलब कितनी बार हमने टॉस किया उसे, ठीक है, और के का मतलब होता है नंबर we want, ठीक है, कि नंबर we want. इसका क्या मतलब हुआ नंबर we want का, कि हमें जो है क्या पूछ रहा है, मतलब क्वेश्चन में वो पूछ क्या रहा है। तीन बार हमने उछाला मतलब ये हमारा क्या हो गया, एन हो गया, और हमने चाहिए क्या, दो ऐड चाहिए, ठीक है, तो ये हमारा के हो गया। अब इसे कैसे हम करेंगे, बिल्कुल सिंपल है। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, अब पहले आपको देख लेना चाहिए क्वेश्चन में क्या क्या दे रहा है, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या क्या हमें दिया है, तो वी हैव क्या दिया है, एन दिया हुआ है हमारा, एन क्या है हमारा थ्री यहाँ पे दिया हुआ है, तीन बार किया है टॉस तो हमारा थ्री हो गया एन। इसके अलावा हमारा क्या दिया है, के दिया है, ठीक है। तो के कितना दिया हमें, क्या चाहिए, टू एड चाहिए, ठीक है। तो दो चाहिए तो यहाँ पे गिवन हो गई हमारी। अब क्या है, सिंपल आपको पुट कर देनी है बस वैल्यू, ठीक है। तो put the values of N and K in formula, ठीक है, सिंपल। अब कैसे करना है आपको, सिंपल, ये हमारा फॉर्मूला हो गया N factorial upon K factorial. Factorial में आपको कंफ्यूज नहीं होना है, बहुत आसान है फैक्टोरियल निकलना, ठीक है, इक्वल्स टू। अब कैसे बस आपको वैल्यूज को रखना है। अब एन की वैल्यू क्या है यहाँ पे, एन की वैल्यू यहाँ पे थ्री है, ठीक है, तो सिंपल थ्री का फैक्टोरियल हो गया अपॉन के की वैल्यू क्या दी है, टू दी है, तो टू का फैक्टोरियल ब्रैकेट के अंदर थ्री माइनस टू, ठीक है, तो एन की वैल्यू हमारी थ्री है, के की टू है, और ये हमारा ये फैक्टोरियल हो गया। अब आपको क्या करना है, सिंपल, बिल्कुल कुछ नहीं है। फैक्टोरियल निकालने के लिए आपको कैसे करना है, थ्री का फैक्टोरियल है तो थ्री के से पहले कितने हमारी जो है डिजिट है, थ्री से पहले टू आता है, उससे पहले वन आ जाता है, ठीक है। तो हमारा जो थ्री का फैक्टोरियल हो गया वो क्या हो गया, three into two into one upon two के फैक्टोरियल क्या होंगे, टू से पहले क्या आता है, टू इंटू वन, वन ही तो आता है बस, ठीक है। तो ये हमारा two into one multiply, bracket के अंदर की जो डिजिट हम देख लेते हैं, थ्री में से टू गया तो कितना बचा, वन बचा सिंपल, ठीक है। तो ब्रैकेट के अंदर वन और ये फैक्टोरियल हो गया। अब सिंपल आपको क्या करना है, वैल्यूज के वैसे ही लिख देना है। अब सिंपल आपको क्या करना है, थ्री इंटू टू, ये जो वैल्यू है ना वैसे का वैसे ही लिख देना है, ठीक है, अपॉन टू इंटू वन, ठीक है। टू इंटू वन क्या होता है हमारा, सिंपल। अब ये जो फैक्टोरियल फॉर्म में है टू इंटू वन, तो इसे वैसा का वैसे ही लिख देंगे। और यहाँ पे जो वन का जो फैक्टोरियल है वो भी हमें निकालना। अब वन का फैक्टोरियल वन से पहले क्या आता है, कुछ नहीं आता, ठीक है। तो वन का फैक्टोरियल क्या होगा, वन ही रहेगा हमारा, सिंपल यहाँ तक। अब बस आपको क्या करना है, सिंपल कुछ नहीं, आपको बस काट देना है। टू से टू कट गया, वन से वन कट गया, क्या बचा हमारा, थ्री, ठीक है, थ्री, और नीचे अपॉन वन है, इसका कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो क्या हो गया हमारा, अब ये थ्री चीज़ क्या हो गई, ये हमारे थ्री आउटकम हो गए, दो एड्स। तो ये जो थ्री है हमारे, ये थ्री आउटकम हो गए जिसमें क्या है, दो एड्स होंगे, ठीक है। तो जब हम सिक्के को तीन बार उछालेंगे तो उसमें दो आ, तो उसमें दो हेड आने के चांसेस कितने हैं हमारे, तीन बार, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ये हमारा सिंपल आंसर हो गया। तो यहाँ पे इस तरीके से लिख सकते हो, so there are three outcomes, outcomes that have two heads, ठीक है, सिंपल, ये हमारा आंसर हो गया। अब आपने ये देख लिया कि फैक्टोरियल वाला जो पार्ट रहता है उसे कैसे सॉल्व करते हैं। अब ये जो फैक्टोरियल, ये जो क्वेश्चन है, ये केवल मैंने फैक्टोरियल के हिसाब से यहाँ पे दिया है आपको, ताकि ये जो फॉर्मूला है इसका यूज करना आप सीख जाओ। अब ये तो इसी फॉर्मूले के ऊपर बेस्ड हो गया, लेकिन क्या है जब हम जो पहले वाला जो हमारा नॉर्मल जो फॉर्मूला है तो उसमें भी क्या है इसका यूज होता है इस चीज़ का, तो उस टाइप पे जो, तो उस टाइम पे आप जो इसे कैसे कैलकुलेट करोगे, इसलिए मैंने पहले ये आपको करके दिखा दिया है, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, थोड़ा दूसरे टाइप का क्वेश्चन देखते हैं जो क्या ज़्यादातर एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए तो यहाँ पे हमने एक क्वेश्चन ले लिया, एक एग्जाम्पल ले लिया है। तो यहाँ पे एक कॉइन को बारह बार टॉस किया जाता है। बारह बार टॉस करने के बाद वो पूछ रहा है कि एग्जैक्टली जो सेवन हेड्स हैं वो आने की क्या प्रोबेबिलिटी है। तो ये जो क्वेश्चन है इसमें हमारा वो वाला फॉर्मूला होगा जो नॉर्मल हमारा जो binomial distribution का जो फॉर्मूला रहता है किसी भी रैंडम वेरिएबल के लिए, तो वो वाला फॉर्मूला हम यहाँ पे यूज करेंगे। इससे पहले आप दो तीन चीज़ें आप अच्छे से समझ लो कि ये जो क्वेश्चन है ना, ये हमारा एक सिंपल क्वेश्चन है। इसके अलावा इसमें से एक और तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जैसे अगर हमने एक क्वेश्चन कि अगर हमने एक कॉइन को बारह बार हमने जब उसे टॉस किया तो उसमें से सेवन हेड्स आने की क्या प्रोबेबिलिटी है और उसमें से टू जो हमारे टेल है उसके आने की क्या प्रोबेबिलिटी है। दो तरीके से पूछ सकता है, ठीक है, यानी हेड्स भी पूछ सकता है वो, टेल भी पूछ सकता है, दो उसमें और जो है पार्ट को जोड़ सकता है। तो ये होता है। तो एग्जैक्टली आपको एक चीज़ पहले निकालना आना चाहिए। अगर आप एक चीज़ निकालना जानते हो तो आप दूसरी ऑटोमेटिक निकाल दो, क्योंकि वो सेम मेथड से यूज जो है, क्योंकि वो सेम तरीके से जो है उसे सॉल्व किया जाएगा, ठीक है। तो पहले हम एक सिंगल वाली चीज़ के बारे में समझते हैं, फिर मैं आपको बताऊंगा कि डबल के लिए आपको क्या करना रहता है। तो पहले हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इसके लिए पहले आपको दो चीज़ें करनी होंगी कि गिवन क्या क्या है, ठीक है। अगर आपको गिवन पता होगा, सिंपल वैल्यूज पता होंगी, तो आप जो फॉर्मूले में पुट कर पाओगे, ठीक है। तो सॉल्यूशन की हम बात करें तो यहाँ पे गिवन की बात कर लेते हैं पहले कि हमें दिया किया क्या है क्वेश्चन के अंदर। तो क्वेश्चन को क्या है, क्वेश्चन में वो बोल रहा है कि कॉइन को अगर टॉस किया जाता है, a coin is tossed twelve times, ठीक है। तो उस टाइम पे क्या है जो हमारा, तो यहाँ पे जो ट्वेल्व टाइम्स है ये क्या है हमारा, ये हमारा एन हो गया, ठीक है। तो एन इक्वल टू ट्वेल्व हो गया। ये हमारी पहली चीज़ हो गई है यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर दी हुई है। सेकंड चीज़ हम बात कर लेते हैं कि the probability of of getting head in single toss, सिंगल टॉस। एक बात बताओ कि जब मैं एक सिक्के को अगर एक बार मैं टॉस करता हूँ, ठीक है, तो उस टाइम पे क्या है, हेड आने की क्या जो है प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। तो उस टाइम पे जो हेड आने की प्रोबेबिलिटी फिफ्टी फिफ्टी चांस होंगे, या तो वो हेड आएगा या वो टेल आएगा, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा कि जो हमारी प्रोबेबिलिटी है वो वन बाई टू हो जाएगी, ठीक है। यानी एक, यानी एक बार उछालेंगे, यानी एक बार जब हम टॉस करेंगे तो उस टाइम पे फिफ्टी फिफ्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी रहेगी, यानी हमारा वन बाई टू हो जाएगा। अब ये जो वन बाई टू है ये क्या है पता है, ये हमारा पी है, P equal to one by two, यानी प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस, ठीक है। तो ये हमारा पी बाई टू। अभी हमारे पास दो चीज़ें होगी, एक एन होगी और एक हमारी पी होगी। अब जैसे इसमें क्या है, इसने बोला है कि बारह बार उछालना है, ठीक है, तो उस टाइम पे जो है सात आने की क्या प्रोबेबिलिटी है, ठीक है, तो वो ये चीज़ पूछ रहा है। लेकिन पहले हमें सात की बजाय पहले हमें ये देखना होगा कि एक बार उछालेंगे तब जो प्रोबेबिलिटी है वो क्या आएगी, तो वो हमारी वन बाई टू है। अब ये दो चीज़ हमारे पास होगी। नेक्स्ट थिंग इसमें आपको देखनी है, अब नेक्स्ट थिंग आपको इसमें क्या देखनी है कि आपको क्यू भी इसमें निकालना है। अब पी है यानी प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस तो हमने देख लिया, अब प्रोबेबिलिटी ऑफ फेलियर भी हमें देखना है। तो the probability of of failure, ठीक है, इन सिंगल टॉस, तो उसे हम कैसे निकालेंगे, इसे हम क्या बोलते हैं, क्यू बोलते हैं, ठीक है। अब क्यू को हमें जो कैसे निकालना है, क्यू निकालने के लिए हम क्या करते हैं, वन माइनस पी कर देते हैं, वन माइनस पी, इससे क्या हमारा क्या आ जाएगा, क्यू निकल आ जाएगा। तो one minus one by two equals to one by two, तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा हो गया क्यू, यानी Q equal to one by two. मैंने आपको बताया था पहले, जब मैंने आपको थ्योरेटिकल पोर्शन पढ़ा रहा था तब मैंने आपको बताया था कि क्यू जो है कैसे निकाला जाता है। क्यू निकालने के लिए हम क्या करते हैं, वन माइनस पी कर देते हैं। अब वन माइनस पी की वैल्यू क्या है हमारी, वन बाई टू, तो ये होगी वन बाई टू, ठीक है। तो आंसर क्या है हमारा, वन बाई टू, ठीक है। तो Q equal to one by two. अब ये तीन चीज़ें होगी हमारे पास। अब बस आपको क्या है, तीन चीज़ें चाहिए रहती हैं किसी भी जो है binomial distribution को, जो किसी भी binomial distribution के क्वेश्चन में आपको ये जो तीन चीज़ें हैं ना, अगर ये आपको पता है, अगर ये आपने निकाल ली तो फिर आपको सब पता चल जाएगा, फिर आप सब जो है आसानी से कर पाओगे। अब सिंपली आपको फॉर्मूले में जो इन वैल्यूज को पुट करना है, अभी आपको एक और चीज़ चाहिए यहाँ पे जिसकी ज़रूरत हमें पड़ेगी, ठीक है। तो अगर हम फॉर्मूले की बात करें तो फॉर्मूला हमारा क्या बोलता है, फॉर्मूला आपको जो लिख लेना है जिससे आपको ध्यान रहे कि आपको अभी क्या क्या और चाहिए। तो फॉर्मूला हमारा बोलता है P R equals to N C R into P की पावर are. अब या तो आप वन माइनस पी लिख सकते हो, आप चाहो तो आप यहाँ पे क्यू भी लिख सकते हो, ठीक है। तो कोई दोनों सेम चीज़ है, या तो आप वन माइनस पी लिख दो या फिर क्यू लिख दो, तो एक ही चीज़ है वो तो।
और ऊपर आ जाएगा एन आर। तो ये हमारा फॉर्मूला है, इसमें आपको सिंपल इन वैल्यूज को पुट करना है। अभी आपको यहाँ पे क्यू मिल गया, ठीक है, आपको इसमें यहाँ पे पी भी मिल गया है, ठीक है, पी है हमारा, लेकिन अभी आपको इसमें आर और चाहिए और एन भी हमारा मिल गया, ठीक है। तो आर जो है यहाँ पे, आर का मतलब होता है कि क्वेश्चन में वो पूछ क्या रहा है, एन तो यानी ट्वेल्व टाइम उसने बता दिया हमें, लेकिन वो पूछ क्या रहा है कि सेवन हेड्स आने की क्या प्रोबेबिलिटी है एग्जैक्टली। तो जो हमारा सेवन है वो हमारा क्या हो गया, ये हमारा हो गया आर, ठीक है। तो आंसर में हम कैसे लिखेंगे इसे, now we have to find the probability of getting exactly seven heads. तो ये हमारा सेवन हेड्स के लिए वो प्रोबेबिलिटी पूछ रहा है, तो हमारा जो आर है वो क्या है, सेवन यहाँ पे पूछ रहा है वो ऑलरेडी। अभी हमारे पास सारी चीज़ें हो गई, हमारे पास एन हो गया, पी हो गया, क्यू हो गया और हमारा आर भी हो गया और ये हमारा फॉर्मूला भी हो गया। अब क्या है, बस आपको वही करना है जो हमेशा से करते आए हम, substituting tuting values in formula, in formula, ठीक है सर। अब यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें ध्यान देनी है। सबसे पहले आपको वैल्यूज को इसमें पुट कर देना है। तो P की जगह हमारा P आ जाएगा और ब्रैकेट में R है तो R की जगह पे हमारा क्या है, सेवन आ जाएगा, इक्वल्स टू, और फिर हमारा क्या है N, N यहाँ पे हमारा कितना निकला है, ऊपर हमने देखा है सेवन है हमारा N, ये रहा, सॉरी हमारा जो N है वो ट्वेल्व है, ठीक है। तो क्या आ जाएगा हमारे यहाँ पे फॉर्मूले में, N की जगह पे आ जाएगा ट्वेल्व, C कुछ नहीं है, C की जगह पे C आएगा, अभी हम देखेंगे C कैसे कैलकुलेट करते हैं, और R हमारा कितना है सेवन, तो यहाँ सेवन आ जाएगा। इस तरीके से आपको लिखना सीखना है पहले, फिर आपको क्या करना है, सिंपल यहाँ पे P की पावर R दिए तो P हमारा कितना निकला था वन बाई टू, ठीक है, तो वन बाई टू और R कितना था सेवन, ठीक है। फिर आ जाएगा हमारा क्या, ब्रैकेट के अंदर Q हमने कितना निकाला वन बाई टू सेम, और n माइनस are मतलब n कितना दिया था हमारा, n दिया था हमारा ट्वेल्व माइनस और r हमारा कितना है सेवन, ठीक है, ये हो गया। अब इतना निकाल लिया, अब आपको क्या कैलकुलेशन करनी है और आगे पी सेवन आ जाएगा यहाँ पे इक्वल्स टू, अब ये जो आपको टर्म दिख रहा है ना ट्वेल्व सी सेवन, इसे आपको कैसे कैलकुलेट करना है, सी का क्या मतलब है, इसके लिए हम एक अलग से फॉर्मूला यूज करते हैं, जैसे मैंने आपको बताया था ना वो बर्नौली वाला, ठीक है। तो उस फॉर्मूले का यूज करके हम इस वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। अब कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो कैलकुलेशन के लिए हम एक अलग से पेज ले लेते हैं इस वैल्यू को निकालने के लिए कि एनसीआर को हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो एनसीआर को कैलकुलेट करने के लिए हम एक फॉर्मूले का यूज करते हैं, वही हमारा फैक्टोरियल वाला, ठीक है, जिसमें हम क्या करते हैं एन फैक्टोरियल, ठीक है, आर फैक्टोरियल हो गया हमारा, और फिर हम मल्टीप्लाई कर देते हैं कैसे, एन माइनस आर फैक्टोरियल से।
अब यहाँ पे आप बोलोगे कि हमने वहाँ तो के लिया था, यहाँ पे आर कहाँ से आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ नहीं है, क्योंकि यहाँ पे वो आर पूछ रहा है तो हमने क्या है यहाँ पे आर ले लिया है दोनों जगह पे, और यहाँ पे भी हमारा आर आ जाएगा, ठीक है, इस तरीके से। तो मैंने बोला है कि आप जो है समय समय पे वहाँ पे वैल्यू चेंज हो सकती है, यहाँ पे एक्स भी हो सकता है, के भी हो सकता है, या फिर हमारा आर भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम आर लेंगे क्योंकि यहाँ पे हमारा जो आर है वो पूछ रहा है, ठीक है। तो अब इसे कैसे सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पे ये जो वैल्यू है ना इसे कैसे हम सॉल्व आउट करेंगे, कैसे हम फिगर आउट करेंगे, तो इसके लिए आपको सिंपल सारी चीज़ों को खोल देना है, फैक्टोरियल करना है। तो कैसे करना है कि एन सी आर की अगर हमें वैल्यू निकालनी है तो हमें इन सब के फैक्टोरियल करने होंगे। अब एन यहाँ पे हमने कितना देखा था हमारे क्वेश्चन में, तो एन हमारा कितना था, ये रहा ट्वेल्व, ठीक है। तो ट्वेल्व, तो सिंपल हमें ट्वेल्व के फैक्टोरियल करना है। फैक्टोरियल करना मैंने आपको बताया था कि कैसे फैक्टोरियल किया जाता है। अभी पहले वैल्यूज को रख लेते हैं, और आर कितना दिया था क्वेश्चन में, आर हमारा था सेवन, ठीक है। तो सेवन का भी हमें फैक्टोरियल करना है। इसके अलावा ब्रैकेट में क्या है, एन हमारा कितना था ट्वेल्व माइनस सेवन और बार फैक्टोरियल। अब इन सारी वैल्यूज को खोल देना है आपको। अब ट्वेल्व के फैक्टोरियल करने के लिए ट्वेल्व से पहले के जितने भी नंबर्स हैं उनका मल्टीप्लाई कर देंगे। तो अच्छे से आपको करना है, जैसे ट्वेल्व से पहले इलेवन, फिर टेन, फिर हमारा कितना आया nine, eight, seven, six, five, four, three, two और वन। ये हो गया हमारे ट्वेल्व के फैक्टोरियल। अब क्या है, इसके नीचे आपको सिंपल ऐसे कर देना है, ठीक है। अब आपको क्या है सेवन के फैक्टोरियल करने, तो सेवन के कैसे करेंगे, seven, six, five, four, three, two, one. ये हो गया हमारे सेवन के फैक्टोरियल, सिंपल। इसके बाद आपको क्या करना है, ब्रैकेट के अंदर twelve minus seven, twelve minus seven ही रहेगा। इनके फैक्टोरियल हम बाद में करेंगे, पहले काटा पीटी कर लेते हैं थोड़ी सी। अब ऊपर वाली में जो सेम डिजिट है और नीचे वाली में इन सबको आपस में काट देंगे, ठीक है। तो seven six five four three two one से लेके seven six five four three two one यहाँ तक कट जाएगा। अब क्या बचा हमारा, ये बचा twelve into eleven into ten into nine into eight, ठीक है, इतना बचा। अपॉन में हम क्या करेंगे, twelve minus seven, twelve minus seven का क्या मतलब हुआ, ट्वेल्व में सेवन के कितने बचे, फाइव बचे हमारे, ठीक है। तो फैक्टोरियल हमारा फाइव हो जाएगा, यानी इसमें से ये गया तो कितना बचा फाइव, ठीक है। और फिर हमारा जो फैक्टोरियल है तो अंदर वाली डिजिट से उसका फैक्टोरियल हो जाएगा, तो मतलब फाइव का फैक्टोरियल हो जाएगा, ठीक है। तो फाइव फोर थ्री टू वन, ठीक है सर। अब इतना हो गया। अब आपको कुछ नहीं करना है, ऊपर वाली संख्याओं को मल्टीप्लाई कर देना है नीचे वाली। ऊपर वाली को करेंगे तो कितना आ जाएगा, nine five zero four zero.
अपॉन नीचे वाली को करेंगे हम तो वन ट्वेंटी आएगा। जब इनसे हम इसे डिवाइड करेंगे वन ट्वेंटी से ऊपर वाली डेट को तो सेवन नाइन टू आएगा। ठीक है सर, तो यहाँ तक आपके समझ में आ गया होगा। अब ये चीज़ हमने इतनी लंबी चौड़ी चीज़ क्यों की, क्योंकि यहाँ पे जो है फॉर्मूले में एक चीज़ दी है ये वाली, ठीक है, जो हम क्वेश्चन कर रहे थे एन सी आर, जहाँ पे हमने एन की वैल्यू ट्वेल्व पुट कर दी, सी की जगह पे सी रख दिया, सेवन की जगह पे सेवन। लेकिन जब हम इसे पूरा सॉल्व करेंगे तो जो हमारा आंसर है वो क्या निकल जाएगा, सेवन नाइन टू। तो यहाँ हम लिखेंगे seven nine two multiply by, अब क्या है आपको सेम वैल्यूज को ऐसे ही आपको पुट कर देना है, वन बाई टू, ट्वेल्व में सेवन के कितने बचे हमारे फाइव। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, P seven equals to seven nine two multiply, इन दोनों को कैसे आपको सॉल्व करना है कि इनकी जो पावर है वो ऐड हो जाएंगी हमारी, ठीक है, और ये दोनों हमारे सिंगल हो जाएंगे, वन बाई टू और दोनों की पावर ऐड हो गई तो क्या हुआ, हो गया हमारा सेवन फाइव ट्वेल्व हो गया, सिंपल। नेक्स्ट आपको क्या करना है, P seven equals to seven nine two multiply by, अब क्या है इनका आपस में कर देंगे डिवाइड तो अपना काम हो जाएगा। अब यहाँ पे, अब यहाँ पे आप जो देख रहे हो ना वन बाई टू की पावर ट्वेल्व, मतलब वन बाई टू की पावर ट्वेल्व का मतलब है कि two into two into twelve बार, ठीक है। तो उस केस में अगर हम वन का, वन का जो जब हम होल स्क्वायर करेंगे ट्वेल्व टाइम जब हम वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा हमेशा वन ही आएगा। लेकिन हम टू का अगर हम बारह बार जो है स्क्वायर करेंगे उसका, तो उस केस में जो है हमारा जो आंसर आएगा वो nine four, sorry four zero nine six आएगा, ठीक है। तो बेसिकली हमने क्या किया है कि यहाँ पे जो हमारा ट्वेल्व दिया है ना, तो ट्वेल्व की जगह पे हमने two into two into two into करके बारह बार जब हम इसका होल स्क्वायर करेंगे इस पूरी डिजिट का, तो वन का तो हमेशा वन ही रहेगा, कितनी भी बार उसका आप स्क्वायर कर लो कुछ भी कर लो। लेकिन जो टू है, ठीक है, तो टू का जब हम करेंगे ट्वेल्व टाइम, मतलब टू को हम बारह बार जो है आपस में मल्टीप्लाई करेंगे two into two into two into करके, तो हमारा जो आंसर है वो फोर जीरो नाइन सिक्स आएगा। अब यहाँ तक आपका क्लियर है। अब हम लास्ट स्टेप और देखते हैं इसमें, पी सेवन इक्वल्स टू, जब हम इसका करेंगे आपस में मल्टीप्लाई, ठीक है, तो मल्टीप्लाई करने के बाद क्या होगा, जो सेवन नाइन टू है वो यहाँ ऊपर आ जाएगा वन के साथ मल्टीप्लाई होके, और फिर फोर जीरो नाइन सिक्स से हम सेवन नाइन टू को डिवाइड कर देंगे, तो उस केस में हमारा जो आंसर आएगा वो आएगा ये, ये हमारा आंसर आ गया फाइनल आंसर, ठीक है। अब हम क्या करेंगे इसे, ये हमारा फाइनल आंसर है, तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, therefore probability of, of getting exactly seven heads is 0.193। तो यहाँ पे जो एग्जैक्टली सेवन हेड्स आने की जो प्रोबेबिलिटी, अगर हम एक सिक्के को बारह बार टॉस करते हैं तो सिर्फ इतनी सी प्रोबेबिलिटी है 0.193। तो ये चीज़, ये हमारा आंसर है। यहाँ पे आपको मैं आपको बताऊँ कि आंसर तो हमने निकाल लिया है, लेकिन कुछ चीज़ें आपको हमेशा ध्यान रखनी है। सबसे पहले क्वेश्चन देखते ही आपको समझ में आ जाना चाहिए, ठीक है, कि उसमें एन कौन सा है, आर कौन सा है, मतलब वो पूछ क्या रहा है, क्या मतलब दिया हुआ है, यानी गिवन आपको पता होना चाहिए। और गिवन निकालने के बाद आपको जो है सिंगल टाइम अगर बार बार टॉस किया गया है, चार पाँच बार किया गया है, दस बारह बार किया गया है, ठीक है, तो उस केस में आपको सबसे पहले क्या करना है कि अगर सिंगल बार हम करते हैं तो उस टाइम पे प्रोबेबिलिटी क्या होगी सक्सेस की और फेलियर की प्रोबेबिलिटी यानी क्यू क्या होगा उस टाइम पे। उसके बाद हम फॉर्मूला देखेंगे, फॉर्मूले में हमें सारी वैल्यूज को पुट कर देना है और यहाँ पे जो एन सी आर होता है फॉर्मूले में, तो इसे आपको अलग से कैलकुलेट करना है, जिसमें एन की वैल्यू, एन की वैल्यू जो आर की वैल्यू है उनका आपको फैक्टोरियल करना है, जैसे मैंने आपको बताया था करके इस तरीके से, ये आप देख सकते हो यहाँ पे कैसे कैलकुलेट करना है, ठीक है, तो ये बताया था। और फिर आपको जो है उसकी वैल्यू निकाल के इस तरीके से यहाँ पे रख देनी है। फिर आपको नॉर्मल जो कैलकुलेशन हमारी रहती है तो वो आपको करनी है, इससे हमारा जो आंसर है वो आ जाएगा। तो ये एक सिंपल और एक अच्छा मेथड है, इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। बाकी ये आपकी प्रैक्टिस मांगेगा, मैं आपको क्वेश्चंस वगैरह करवाऊंगा जब अभी थोड़ा सा सिलेबस हमारा हो जाए, तो जब क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे तब आपको ये सारी चीज़ें बार बार रिकॉल होंगी और आप सब कुछ जो है समझ जाओगे, ठीक है। तो फिलहाल नोट्स में हम इतना ही मेंशन कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि लंबे चौड़े बस नोट्स मैंने बना दिए, क्वेश्चन ही क्वेश्चन उसमें भर दिए, तो इससे कोई फ़ायदा नहीं है। क्वेश्चन प्रैक्टिस हमें अलग से करनी पड़ेगी। नोट्स में मैं एक दो बस एग्जाम्पल आपको दे सकता हूँ, इसके अलावा और ज़्यादा नहीं दे सकता। बाकी हम अलग से प्रैक्टिस करेंगे। तो ये जो binomial distribution है ये मैंने आपको बता दिया है, अभी इससे रिलेटेड क्वेश्चन हम बाद में सॉल्व करेंगे। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। बाकी अभी इसमें दो और मेथड बचे हुए हैं, यानी दो डिस्ट्रीब्यूशन और बचे हैं। एक, एक हमारा पॉइजन जो डिस्ट्रीब्यूशन बचा है और इसके अलावा एक हमारा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है। तो दोनों को हम नेक्स्ट वीडियो में एक साथ कवर करेंगे, उसके बाद इस टॉपिक को फिनिश करेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.